Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं जयपुर जिले से संबंधित जितने भी पर्यटन स्थल हैं उनकी आज हम बात करेंगे। क्वेश्चन आंसर जो हैं वो आप लोग जितने भी पिछले वीडियोस दे दिए गए हैं उनको बार-बार लर्न करिए, जिससे कि आपके एग्जाम आने तक इनकी बाद में रिवीजन भी हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम जयपुर जिले के बारे में बात करेंगे। क्वेश्चन 160 देखिए, राजस्थान का गुलाबी शहर या गुलाबी नगरी किस जिले को कहा जाता है? तो सबको पता है यह कि वो जयपुर जिला है, जिसे गुलाबी शहर कहते हैं, पिंक सिटी कहते हैं। हवा महल कब और किसके द्वारा निर्मित करवाया गया? हवा महल कब और किसके द्वारा निर्मित करवाया गया? तो यह महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा बनवाया गया था 1799 ईस्वी में। 1799 ईस्वी में महाराजा सवाई प्रताप सिंह द्वारा हवा महल का निर्माण करवाया गया था। इन क्वेश्चन को याद करने में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आप लोग पहले भी कर चुके हैं। ठीक है, कुछ क्वेश्चन हैं जिनको आपको सिर्फ उनको देखना है, बाकी सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए रिपीट ही हैं। हवा महल बाहर से किस प्रकार का दिखाई देता है? हवा महल बाहर से किस प्रकार का दिखाई देता है? यह पांच मंजिला है। भगवान कृष्ण के मुकुट के समान यह दिखाई देता है। पांच मंजिला हवा महल भगवान कृष्ण के मुकुट के समान दिखाई देता है। नेक्स्ट देखिए, हवा महल के वास्तुकार कौन थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि इसके वास्तुकार हैं लालचंद उस्ता। हवा महल के वास्तुकार कौन है? लालचंद उस्ता। हवा महल किस प्रकार के पत्थर से निर्मित है? हवा महल किस प्रकार के पत्थर से निर्मित है? यह बलुआ पत्थर से निर्मित है। नेक्स्ट है, हवा महल में कौन सी वास्तुशैली देखने को मिलती है? हवा महल कौन सी वास्तुशैली देखने को मिलती है? तो इसमें राजस्थानी और मुगल वास्तुशैली देखने को मिलती है। ठीक है, याद रखना है, हवा महल में राजस्थानी शैली के साथ साथ मुगल वास्तुशैली भी देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, हवा महल में कितने झरोखे हैं और कितनी खिड़कियां हैं? देखिए ये कितनी खिड़कियां हैं, ऐसा क्वेश्चन जो है वो पहले भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। हवा महल में कितनी खिड़कियां हैं? यहाँ पर नौ सौ तिरपन झरोखे हैं या नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। आमेर का किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? आमेर का किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? यह जयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 168, आमेर कौन से राजपूतों की राजधानी रही है? आमेर कौन से राजपूतों की राजधानी रही है? यह कछवाहा राजपूतों की राजधानी रही है। तो आमेर में कछवाहा राजवंश जो है था।
यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल कौन सा किला कछवाहा राजपूतों की राजधानी रही? तो सबको पता है यह, वो आमेर का किला ही है जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था और यह कछवाहा राजपूतों की राजधानी रही। आमेर के किले का निर्माण कब और किसके द्वारा करवाया गया? आमेर के किले का निर्माण कब करवाया गया और किसके द्वारा करवाया गया? इसका निर्माण राजा मान सिंह प्रथम द्वारा करवाया गया। आमेर के किले का निर्माण राजा मान सिंह प्रथम द्वारा पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में करवाया गया। आमेर का किला किस प्रकार की वास्तुशैली से निर्मित किया गया है? आमेर का किला किस प्रकार की वास्तुशैली से निर्मित किया गया है? यह हिंदू और मुगल शैली से निर्मित किया गया है। यह हिंदू और मुगल शैली से निर्मित किया गया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 172, जयपुर के संस्थापक किसे कहा जाता है? जयपुर के संस्थापक किसे कहा जाता है? महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय को जयपुर का संस्थापक कहा जाता है। महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय को जयपुर का संस्थापक कहा जाता है। 173 क्वेश्चन है, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के तौर में सम्मिलित जंतर मंतर क्या है? तो जंतर मंतर क्या है? वैधशाला है। महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा निर्मित पाँच वैधशालाओं में से सबसे बड़ी वैधशाला जो है वह जंतर मंतर है। ठीक है, सवाई जयसिंह द्वितीय के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। जयगढ़ फोर्ट का निर्माण कार्य कब और किसके द्वारा किया गया? जयगढ़ फोर्ट का निर्माण जयपुर में कब और किसके द्वारा करवाया गया? यह महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा ही करवाया गया 1726 ईस्वी में। तो याद रखना है, महाराजा सवाई जयसिंह सेकंड इनके द्वारा बहुत से निर्माण जो है वो जयपुर जिले में करवाया गया। जयपुर के संस्थापक सवाई जयसिंह द्वितीय को ही कहा जाता है। जयगढ़ फोर्ट का निर्माण किस किले की सुरक्षा हेतु करवाया गया? तो क्यों बनवाया गया था जयगढ़ फोर्ट सवाई जयसिंह द्वितीय ने? तो आमेर किले को सुरक्षित रखने के लिए जयगढ़ फोर्ट का निर्माण करवाया गया। जयगढ़ फोर्ट में स्थित विश्व की सबसे बड़ी तोप का क्या नाम है? जयगढ़ फोर्ट में स्थित विश्व की सबसे बड़ी तोप का क्या नाम है? तो यहाँ पर जयबाण, ठीक है, जयबाण तोप जो है वो सबसे बड़ी तोप है। ठीक है, याद रखना है, सवाई जयसिंह के नाम पर ही है जयबाण।
जयबाण तोप जो कि विश्व की सबसे बड़ी तोप है, ये हमने अभी क्वेश्चन में देखा। इसकी विशेषता क्या है? इसकी विशेषता है 31 फीट 3 इंच लंबी है, 50 टन वजनी है यह, यानी इसका वज़न जो है वो 50 टन है और केवल एक बार चलाई गई है। ठीक है, केवल एक बार इसका प्रयोग किया गया है। नाहरगढ़ किला कब निर्मित किया गया? नाहरगढ़ नाहरगढ़ का किला कहाँ है? जयपुर में है और यह महाराजा जयसिंह के शासनकाल में 1734 में निर्मित किया गया। नाहरगढ़ किला के किस भवन को ग्रीष्म काल में महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता है? नाहरगढ़ किला के किस भवन को ग्रीष्म काल में महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता है? तो वह माधवेंद्र भवन है, जिसे ग्रीष्म काल में महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता है। अल्बर्ट हॉल सेंट्रल म्यूज़ियम, इसकी आधारशिला किसके द्वारा रखी गई? अल्बर्ट हॉल का निर्माण जो है वो प्रिंस ऑफ़ वेल्स द्वारा करवाया गया। अल्बर्ट हॉल की आधारशिला किसके द्वारा रखी गई? प्रिंस ऑफ़ वेल्स के द्वारा। अल्बर्ट हॉल का नाम किससे प्रेरित है? अल्बर्ट हॉल का नाम किससे प्रेरित है? यह लंदन के अल्बर्ट संग्रहालय से ही प्रेरित है। देखिए, क्वेश्चन जो है वो आपके इस तरीके से यहाँ पर करवा रही हूँ मैं इस चैप्टर के, क्योंकि इससे आपका बहुत सारा gk का पार्ट राजस्थान का कवर होता है, इसलिए इतना ज्यादा डीप में जाकर क्वेश्चन को करवाया जा रहा है। हर पैराग्राफ में हर एक लाइन जो है वो क्वेश्चन के फॉर्मेट में यहाँ पर करवाई गई है। इससे बाहर आपके राजस्थान के gk का एक सिंगल क्वेश्चन बाहर से नहीं आने वाला है, इतना आप याद रखिएगा। तो ये सोचिए, इनको आप बहुत अच्छे से ही याद कर लीजिए ताकि आपके एग्जाम में एक भी प्रश्न जो है वो आपका गलत ना हो। इसीलिए चैप्टर जो है वो बड़ा है, लेकिन आपका कोई भी फैक्ट जो है वो नहीं छूटेगा। ठीक है, कुछ क्वेश्चन तो रिपीट हैं क्योंकि सिक्स से टेंथ तक की कंप्लीट जब हिस्ट्री हुई थी तो उसमें ये सारे क्वेश्चन आए हुए थे और जो क्वेश्चन नए हैं उनको आप याद कर लीजिएगा। अल्बर्ट हॉल का डिजाइन किसके द्वारा बनाया गया? अल्बर्ट हॉल का डिजाइन किसके द्वारा बनाया गया? सर स्विंटन जैकब के द्वारा अल्बर्ट हॉल का डिजाइन बनवाया गया, बनाया गया। इतना ज्यादा अच्छे तरीके से rbse की बुक को किसी ने भी नहीं कराया है, इतना आपको भी पता है, ठीक है। कोचिंग में अगर आप बड़ी-बड़ी कोचिंग में भी देखते हैं तो वहाँ पर भी आपको चैप्टर जो है इस तरीके से ना करवा के वहाँ पर पूरा टॉपिक करा दिया जाता है, जिसमें बहुत सारे फैक्ट जो है वो छूट जाते हैं, या वो इतना ज्यादा लेंदी करा दिया जाता है कि वहाँ पर बच्चे जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पर बिल्कुल आप स्टोरी टाइप में याद करिए, आपको ये जीवन भर याद रहेंगे। आरएएस का एग्जाम देंगे तो आपको ये बुक्स जो है वो बहुत काम आने वाली हैं। जयपुर के रामनिवास बाग के बीच स्थित अल्बर्ट हॉल की स्थापत्य शैली किस प्रकार की है? यह इंडो सौरसेनिक स्थापत्य शैली है। इंडो सौरसेनिक स्थापत्य शैली है। गलता जी नामक तीर्थ स्थान किसकी तपोस्थली कहा जाता है? गलता जी नामक तीर्थ स्थान जो है वह गालव ऋषि की तपोस्थली कहा जाता है। जयपुर में स्थित गलता जी में स्नान से पहले किस मंदिर में जाते हैं? जयपुर में स्थित गलता जी में स्नान से पहले किस मंदिर में जाते हैं? तो यहाँ राम गोपाल जी के मंदिर में जान जाते हैं, ठीक है, राम गोपाल जी के मंदिर में जाते हैं। नेक्स्ट देखिए 186 क्वेश्चन है, गलता जी में पहाड़ी पर स्थित मंदिर किस नाम से जाना जाता है और इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? गलता जी में पहाड़ी पर स्थित मंदिर है सूर्य मंदिर, इसका निर्माण करवाया दीवान कृपाराम ने। गलता जी में पहाड़ी पर स्थित जो मंदिर है वह सूर्य मंदिर है, जिसका निर्माण कृपाराम द्वारा करवाया गया। श्री गोविंद देव जी का मंदिर जयपुर में ही है, जो राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो मैंने आपको बताया जयपुर जिले में। जयपुर शहर के मध्य स्थित 60 फीट ऊँची ईसरलाट मीनार, ईसरलाट मीनार अन्य किस नाम से जानी जाती है? तो इसे सरगासुली या स्वर्ग भेदी मीनार के नाम से भी जाना जाता है। ईसरलाट मीनार को सरगासुली या स्वर्ग भेदी मीनार के नाम से जाना जाता है। जयपुर में स्थित ईसरलाट मीनार का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो ईसरलाट मीनार का निर्माण करवाया गया राजा ईश्वरी सिंह द्वारा, ठीक है। तो यदि एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ऑप्शन में आप ईसरलाट और ईश्वरी सिंह इससे मैच करके आंसर जो है वो सही कर सकते हैं। राजा ईश्वरी सिंह द्वारा सत्रह सौ उनचास ईस्वी में ईसरलाट मीनार का निर्माण करवाया गया। तो जयपुर जिले में जितने भी पर्यटन स्थल थे आज हमने वो कंप्लीट कर लिए हैं। इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा एग्जाम में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम जैसलमेर जिला करेंगे। Thank you.